घर की जब फिनिशिंग होती है तो उसमें बहुत सारे काम होते हैं, लेकिन उसमें एक काम जो होता है पेंट का। उस पेंट पे भी आपका घर का खूबसूरती बहुत डिपेंड होता है कि घर आपका कैसा दिखने वाला है। अब जो पेंट आप लेते हैं तो वो आप किस तरीके का पेंट ले रहे हैं और जो आप पेंटिंग करा रहे हैं अपने घर में तो वो कैसा आप पेंटिंग करा रहे हैं, ये सब पे डिपेंड करता है कि आपका घर कैसे दिखेगा। तो घर बनाने में यानी कि घर की फिनिशिंग कराने में पेंटिंग में भी हमारा अच्छा खासा पैसा चला जाता है, चाहे अंदर का पेंट हो या फिर बाहरी दीवार का पेंट हो। तो यहाँ पे अंदर के कमरों का मैं एक रूम का आपका कॉस्ट निकाल के बताऊँगा कि अगर एक रूम में आप अपना पेंटिंग का काम कराते हैं तो उसमें लेबर प्लस मटेरियल, यानी कि आप उसमें पुट्टी करेंगे, उसमें आप प्राइमर करवाएंगे, उसमें दो कोट पेंट भी करवाएंगे, तो ये तीनों काम करके मटेरियल का कॉस्ट क्या आएगा, साथ में जो लेबर ये तीनों काम करेगा उसका टोटल कितना खर्च आएगा, ये हम निकालेंगे। और लास्ट में इस वीडियो में मैं आपको एक ट्रिक बताऊंगा सिंपल सा, जिससे कि आपका घर का कितना भी एरिया हो, कितना भी किसी भी रूम का, बाहरी दीवार का, अंदर की दीवार का, कितना भी एरिया हो, आराम से आप सिंपल सा मेथड से सिर्फ दो मिनट के अंदर निकाल सकते हैं कि आपका टोटल पेंटिंग में कितना खर्च होने वाला है। तो चलिए वीडियो को डिटेल में शुरू करते हैं। दोस्तों उससे पहले आपसे एक छोटी सी रिक्वेस्ट है कि अगर मेरा वीडियो अच्छा लगे तो इसे लाइक और शेयर जरूर कीजिएगा और चैनल पहली बार वीडियो देख रहे हैं तो सब्सक्राइब जरूर कर दीजिएगा। तो सबसे पहले हम एक रूम का यहाँ पे एक एग्जांपल ले लेते हैं। जो हमारा रूम है उस रूम का साइज़ है ये, जैसे हमारा ये कमरा है, इस कमरे का जो साइज़ है, यहाँ पे हमारा गेट हो गया, यहाँ पे हमारा एक खिड़की हो गया, ठीक है दोस्तों। तो ये हमारा रूम जो ऐसे है ये दस फीट की है और ऐसे जो रूम की लंबाई है ये लंबाई बारह फीट की है। यहाँ पे हमारा सात फीट का एक, सॉरी तीन फीट का गेट है, इसकी ऊंचाई सात फीट है और ये हमारा ये खिड़की है चार फीट बाई चार फीट की। तो ये हमारा एक रूम हो गया, दस फीट बाई बारह फीट का हमारा रूम हो गया, यानी कि रूम साइज जो हमारा हो गया टेन इंटू ट्वेल्व का, दस फीट बाई बारह फीट का हमारा रूम साइज हो गया। अब दोस्तों यहाँ पे जब सबसे पहले इस रूम का पेंट का कॉस्ट निकालने के लिए कि इसमें पुट्टी आपका कितनी लग रही है या पुट्टी का कॉस्ट कितना आने वाला है, प्राइमर कितना आने वाला है, पेंट कितना लगने वाला है, उसका कॉस्ट कितना आने वाला है, तो आपको इस रूम का एरिया निकालना पड़ेगा। तो हमारा देखिए पहले इसमें क्या है, चार दीवार हो गई। पहले हम ये दस फीट वाला जो दीवार है वो लेंगे, एक हमारे ये दीवार हो गई, अभी हम अंदर से पेंट कर रहे हैं, सिर्फ अंदर की बात कर रहे हैं। फिर हमारी एक ये दीवार हो गई, दो दीवार हो गई। और ये जो दोस्तों हमारी रूम की हाइट है, यानी जो दीवार है, ये हमारी दस फीट ऊंचाई है। तो यानी कि हमारी पहले दस फीट की हमारी एक दीवार ये हो गई और दस फीट की एक दीवार ये हो गई। पहले हम क्या करेंगे, एक ये जो हमारा पहला दीवार है उसका हमने लिख लिया पूरा, इसका जो चौड़ाई था वो, और फिर उसकी हमने हाइट, उसकी हाइट निकाल ली। तो टोटल हमारा कितना हो गया, दस फीट इंटू दस फीट आप करेंगे तो सौ फीट हो गया। अब हमारी दो दीवार थी, एक ये और एक ये, तो सौ इंटू आप टू नंबर कर दीजिए तो टू हंड्रेड आपका स्क्वायर फीट आपकी ये दीवार निकल गई। उसके बाद वैसे ही ये एक दीवार है, एक ये दीवार है, तो इसका हम निकालेंगे। तो यानी हमारी ये दीवार कितनी, बारह फीट की है, बारह फीट हो गई, और दस फीट हमारी ऊंचाई है रूम की, तो बारह इंटू दस आप करेंगे तो एक सौ बीस फीट हो गया। अब एक सौ बीस फीट इंटू दो दीवार, एक ये और एक ये, तो दो आप कर लेंगे तो दो सौ चालीस स्क्वायर फीट आपकी ये हो गई। वैसे ही हमारे अब इस जो छत है, यानी दस बाई बारह फीट का जो छत है, उसमें भी हमारी पेंट हो रही है, यानी कि ten feet into twelve feet, तो हमारी एक सौ बीस फीट हमारी स्क्वायर फीट जो है ये हमारी सीलिंग हो गई, यानी छत में, इसमें हमारी इसमें भी पेंट होनी है। अब उसके बाद जो हमारा अगला चीज़ आता है, लेकिन यहाँ पे देखिए एक हमारा दरवाज़ा था, एक खिड़की थी, इसमें तो हमारा पेंट नहीं हो रहा है। तो पहले हम क्या करेंगे, अब इतना एरिया में जब हम इसको टोटल जोड़ेंगे तो अब देखिए दो सौ फीट, फिर दो सौ चालीस और एक सौ बीस, यहाँ पे हम टोटल पहले इसको कर लेते हैं टू हंड्रेड प्लस दो सौ चालीस प्लस एक सौ बीस, तो आप ये टोटल कर देंगे तो ये आ जाएगा पाँच सौ साठ स्क्वायर फीट। पाँच सौ साठ स्क्वायर फीट आपका ये आ गया। अब इसमें हमारा जैसे मैं बताया आपका कि दरवाज़ा और खिड़की है वो हमें माइनस करना है क्योंकि वहाँ पे पेंट और पुट्टी नहीं हो रहा है, तो उसके लिए हम यहाँ पे पहले डिडक्शन करेंगे। डिडक्शन यानी कि माइनस कर देंगे हमारा डोर एंड विंडो। तो हमारे यहाँ पे डोर की जो साइज़ थी तीन फीट इसकी चौड़ाई थी और सात फीट ऊंचाई थी, तो इक्कीस स्क्वायर फीट हमारी ये दरवाज़ा का हो गया। और जो हमारी विंडो है, आप मैं जैसे बताया चार फीट बाई चार फीट की थी, यानी चार फीट और चार फीट, तो सोलह स्क्वायर फीट हमारा विंडो का आ गया है। अब ये दोनों आप जोड़ दीजिएगा तो सैंतीस स्क्वायर फीट जो है इसमें आपका पेंट नहीं होगा। तो अब यहाँ पे टोटल एरिया हम निकाल लेंगे, total room area, room area निकालेंगे पहले, तो पाँच सौ साठ था माइनस सैंतीस आप कर दीजिए, पाँच सौ तेईस स्क्वायर फीट। ये हमारा टोटल एरिया आ गया जिसमें हमारा सारा काम होना है, पेंटिंग का, पुट्टी का, लेबर चार्ज भी इसी से निकलेगा। सबसे पहले आपको एरिया निकालने का पता होना चाहिए। जब ये हमारा टोटल आ गया तो अब हम आराम से आगे का जो प्रोसेस है कि उसमें पुट्टी कैसे लगेगा, कितना लगेगा, पेंट कितना लगेगा, वो चीज़ निकाल लेते हैं। सबसे पहले हमारा पॉइंट है कि पुट्टी का जानना है हमें कि पुट्टी जो हम करेंगे उसका हमारा कितना पुट्टी इसमें लगेगा। तो यहाँ पे देखिए, ये आपको याद होना चाहिए कि यहाँ पे एक के जी पुट्टी में, एक के जी पुट्टी आप कोई सा भी पुट्टी ले लीजिए, बिरला का पुट्टी ले लीजिए, बिरला वाइट का, या फिर आप जेके wall putty ले लीजिए, कोई सा भी एक के जी पुट्टी अगर आप दो कोट में करते हैं, दो कोट में हम करते हैं तो वो हमें कवरेज देता है बारह से पंद्रह स्क्वायर फीट, इससे ज़्यादा दोस्तों नहीं देगा। आपका नया प्लास्टर होता है, नए प्लास्टर पे जब हम पहला कोट लगाते हैं तो उसमें ज़्यादा पुट्टी जाता है, फिर दूसरे कोट में थोड़ा कम आता है, तो हमें जो कवरेज देता है वो बारह से पंद्रह स्क्वायर फीट ही एक के जी पुट्टी देता है, चाहे कोई सा भी आप यूज कर लीजिए। ठीक है दोस्तों, तो हमें ये पता चल गया कि हमारा, हम यहाँ पे लगभग बारह ले लिए। ठीक, अब हमारा टोटल एरिया था पाँच सौ तेईस स्क्वायर फीट, तो पाँच सौ तेईस डिवाइड बाई आप बारह कर दीजिए, तो आपका जो आंसर निकल के आएगा वो आएगा यहाँ पे फोर्टी थ्री यानी तैंतालीस पॉइंट पाँच के जी।
यानी कि साढ़े तैंतालीस के जी। साढ़े तैंतालीस को लगभग आप चौवालीस के जी मान लीजिए, चौवालीस के जी। अब यहाँ पे जेके wall putty हमने यूज किया है, तो जेके wall putty का जो एक के जी का कॉस्ट है, यानी एक के जी का जो हमें कॉस्ट मिला है पुट्टी का, वो हमें मिला है ऐसे ही पच्चीस रुपया, ठीक है। तो हमारा यहाँ पे कितना था, चौवालीस था, तो चौवालीस इंटू आप पच्चीस के जी, चौवालीस के जी हमारा लग रहा था, पच्चीस रुपये रेट है। तो आप करेंगे तो आपका जो कॉस्ट निकल के आएगा वो ग्यारह सौ रुपया हमारा यहाँ पे पुट्टी में खर्च हो जाएगा। पाँच सौ तेईस हमारा जो स्क्वायर फीट एरिया रूम का निकल रहा है टोटल पेंट करने का, पुट्टी करने का, उसमें हमारा ग्यारह सौ रुपये का पुट्टी लग गया। अब अगली चीज़ जो हमें करनी होती है वो होती है हमारा कि इस दीवार पे पुट्टी के बाद जब दो कोट आप पुट्टी कर लेंगे तो फिर उसको सैंड पेपर से घिसाई वगैरह करके फिर आप उस पर क्या है कि एक कोट आप प्राइमर लगाते हैं। बहुत लोग दो कोट भी लगाते हैं, लेकिन मैं कह रहा हूँ कि जब दो कोट आपका पुट्टी हो गया तो सिर्फ एक कोट आप प्राइमर मार दीजिए। हम यहाँ पे जो प्राइमर यूज किए हैं ये एशियन पेंट का है और एक कोट यहाँ पे प्राइमर चला रहे हैं। तो यहाँ पे हमारा जो प्राइमर का कवरेज है ये आपका लगभग एक सौ तीस से डेढ़ सौ स्क्वायर फीट एरिया ये कवर कर लेता है आपका एक लीटर प्राइमर में। तो हम यहाँ 130 स्क्वायर फीट अगर मान के चलते हैं कि हमारा एक लीटर प्राइमर 130 स्क्वायर फीट ही कवर कर रहा है, तो यहाँ पे जो टोटल हमारा हो जाएगा 523 स्क्वायर फीट हमारा टोटल दीवार का एरिया और छत का एरिया निकल रहा था जिसमें हमें प्राइमर करना है। और यहाँ पे 130 स्क्वायर फीट हम अगर मान लेते हैं कि हमारा प्राइमर एक लीटर में कवर हो रहा है, तो अगर हम 530 डिवाइड बाई 130 करेंगे तो यहाँ पे हमारा जो निकल के आ जाएगा चार लीटर के लगभग आपका प्राइमर यहाँ पे लग रहा है। अब यहाँ पे जो हमारा एक लीटर प्राइमर का रेट था, एक लीटर जो हम प्राइमर ये ले रहे हैं, इसका जो रेट है ये डेढ़ सौ रुपया पर हमें मिल रहा है मार्केट में, ठीक है। तो यहाँ पे हमारा चार लीटर इंटू आप डेढ़ सौ रुपये से आप करेंगे तो आपका लगभग छः सौ रुपये का यहाँ पे आपका प्राइमर लगने वाला है। ये निकल गया। अब तीसरा चीज़ है हमारा पेंट का। अब देखिए ये पेंट का जो कॉस्ट है ये डिपेंड करता है कि आप पेंट कैसा अपने घर में यूज कर रहे हैं। बहुत तरीके का पेंट आता है, जैसे मैं यहाँ पे एशियन का प्रीमियम वॉल इमल्सन जो होता है वो यूज कर रहा हूँ। बहुत लोग ट्रैक्टर इमल्सन यूज करते हैं, बहुत लोग रॉयल लगाते हैं अपने दीवार में। तो ये अलग अलग डिपेंड करता है कि आप ओबीडी यानी कि डिस्टेम्पर लगा रहे हैं, इमल्सन लगा रहे हैं, क्या लगा रहे हैं। तो यहाँ पर मैं बता दूँ कि आ, मैं यहाँ पर प्रीमियम इमल्सन जो होता है हाँ एशियन का, वो मैं यहाँ पे एपोलाइट जो आती है लिख के, जैसे यहाँ पे मैं आपको फ़ोटो में दिखा रहा हूँ, वो यूज किया हूँ। और दो कोट में यहाँ पे पेंटिंग किया जा रहा है, ठीक है दोस्तों, दो कोट में पेंट किया जा रहा है। तो यहाँ पे जो हमारा पेंट का सबसे पहले हम एक लीटर, एक लीटर जो हमारा पेंट है वो हमें कितना कवरेज दे रहा है, वो हमें कवरेज दे रहा है यहाँ पे मात्र 80 से 100 स्क्वायर फीट एरिया दो कोट में, ठीक है। ये आपको याद रखना पड़ेगा, दो कोट में 80 से 100 स्क्वायर फीट एरिया हमारा एक लीटर में पेंट हो रहा है। तो हम हमारा टोटल एरिया था 523 स्क्वायर फीट, और अगर हम 100 लेके चलते हैं, हाईएस्ट लेके चल रहे हैं क्योंकि आपका प्राइमर भी हो गया, तो प्राइमर के बाद थोड़ा सा पेंट की खपत कम होती है, तो इसलिए मैंने 100 ले लिया है। आप 80 से भी निकाल सकते हैं। तो 100 लेंगे तो आपका लगभग 5.23 लीटर यानी कि सवा पाँच लीटर के करीब आपका यहाँ पे पेंट लगने वाला है। अब यहाँ पे जो हमारा पेंट का रेट है, पेंट जो मैं यहाँ पे जो बाल्टी दिखा रहा हूँ, ये जो हमें मिला है चार सौ पचास रुपया लीटर मिल गया है। जितना बड़ा बाल्टी लेंगे आप, आपको थोड़ा सस्ता मिलेगा, लेकिन मुझे तो कम ही पेंट की ज़रूरत थी, इसलिए मैंने एक चार लीटर की और एक यहाँ पे एक एक लीटर की दो ले लिया था, तो ये थोड़ा सा मुझे महंगा मिला, चार सौ पचास रुपया लीटर मिला। अब टोटल हमारा पेंट लग रहा था कितना, पाँच पॉइंट दो तीन लीटर, ठीक है, सवा पाँच लीटर करीब, और इंटू हमारा चार सौ पचास रुपया है। तो आप कर देंगे तो आपका जो कॉस्ट आएगा ये लगभग तेईस सौ तिरपन रुपया आपका यहाँ पे पेंट में खर्च होने वाला है। अब दोस्तों क्या है कि जब हमारा टोटल सब कॉस्ट, अब ये मटेरियल का तो निकल गया, लेकिन अगला जो हमारा कॉस्ट है यहाँ पे वो लेबर का अब है। अब लेबर हमें देखिए, सबसे पहले हम क्या कर रहे थे यहाँ पे कि दो कोट पुट्टी कर रहे थे, उसके बाद फिर हमने क्या किया कि यहाँ पे प्राइमर किया, एक कोट हमने प्राइमर किया, फिर दो कोट हमने पेंट किया, यानी कि दो कोट पुट्टी मैं यहाँ लिख लेता हूँ। इसका जो हमने रेट दिया है ये हम उसको जो लेबर को रेट दिए हैं पाँच रुपये के हिसाब से हमने दो कोट पुट्टी का यहाँ पे रेट दिया है। उसके बाद एक कोट हमारा प्राइमर था, तो एक कोट प्राइमर का जो हमने रेट दिया है वो दिया है तीन रुपये के हिसाब से, और हमारा फिर दो कोट यहाँ पे पेंट था, तो जो दो कोट पेंट का हमने जो रेट दिया है वो आठ रुपये के हिसाब से हमने दिया था। तो टोटल आप करेंगे तो पाँच और तीन आठ सात पंद्रह रुपया स्क्वायर फीट मेरे से पेंटर इस कमरे को करने का ले गया है। अब हमारा टोटल कितना एरिया था, 523 स्क्वायर फीट, टोटल एरिया था 523 स्क्वायर फीट, और इंटू आप पंद्रह रुपया कर दीजिए तो जो हमारा लेबर का कॉस्ट आ जाएगा वो आ जाएगा सात हज़ार आठ सौ पैंतालीस रुपया, दो कोट पुट्टी का, एक कोट प्राइमर का, दो कोट पेंट का। अब जब हमारा लेबर का कॉस्ट निकल गया, हमारा पेंट का कॉस्ट निकल गया, हमारा यहाँ पे जो प्राइमर था उसका निकल गया, जो हमारी पुट्टी थी उसकी कॉस्ट निकल गई, तो फिर हम यहाँ पे क्या करेंगे, टोटल जोड़ देंगे। टोटल जोड़ेंगे तो जो हमारी सबसे पहले क्या थी कि जो पुट्टी की कॉस्ट थी, putty plus primer plus paint plus labour cost, ये सब आप जोड़ दीजिएगा तो यहाँ पे जो आपका निकल के आएगा, पहले यहाँ पे सब लिख लेते हैं। तो जो हमारी पुट्टी की कॉस्ट, कॉस्ट आई थी वो कितना ही आई थी, ग्यारह सौ रुपये। तो हम पहले यहाँ पे ग्यारह सौ रुपये लिख लेंगे, प्लस प्राइमर का हमारा जो कॉस्ट निकल के आया था वो निकल के आया था छः सौ रुपया, तो छः सौ रुपया हम वहाँ पे ये लिख लेते हैं। पेंट का जो कॉस्ट निकल के आया था वो तेईस सौ तिरपन रुपया हमारा निकल के आया था। वैसे ही हमारी जो लेबर की कॉस्ट थी ये सात हज़ार आठ सौ पैंतालीस रुपये निकल के आई थी। तो जब हम ये सब जोड़ लेंगे तो जो हमारा टोटल आएगा वो आएगा ग्यारह हज़ार आठ सौ अंठानवे रुपया। तो आप देख सकते हैं कि आप एक ऐसे ही दस बाई बारह का एक कमरा आप पेंट कराएंगे, जिसमें पुट्टी कराएंगे, प्राइमर कराएंगे और फिर आप पेंट कराएंगे दो कोट में, तो आपका टोटल जो खर्च होगा वो ग्यारह हज़ार आठ सौ अंठानवे रुपया होगा। अब दोस्तों ये क्या है कि ये तो आपको एक रूम का पता चल गया, अब आपका कितना भी एरिया है आप कैसे निकालेंगे कि आपका टोटल कितना कॉस्ट आएगा। तो सबसे पहले आपको क्या करना है, जब एक रूम से आपको ये आइडिया मिल गया तो आप क्या कीजिए, यहाँ पे सिंपल सा जो भी आपका ये आया है ग्यारह हज़ार आठ सौ अंठानवे डिवाइड बाई हमारा टोटल इस रूम का एरिया कितना आया था, आपको मैं यहाँ पे दिखाया था पाँच सौ तेईस स्क्वायर फीट। तो पाँच सौ तेईस से इसको डिवाइड कर दीजिए। जब पाँच सौ तेईस से आप इसको डिवाइड कीजिएगा तो जो आपका आंसर निकल के आएगा वो आएगा लगभग बाईस रुपया पचहत्तर पैसा। ये क्या है, आपका एक स्क्वायर फीट का रेट निकल के आ गया। अब आपका कितना भी एरिया हो, जैसे ये पाँच सौ तेईस था, अब मान लीजिए यहाँ पे आपका ऐसे हज़ार स्क्वायर फीट एरिया है, तो हज़ार इंटू आपको क्या करना है, बाईस पॉइंट पचहत्तर करना है। सिंपल सा आपको ये रखना है, तो आपका लगभग बाईस हज़ार सात सौ पचास ऐसे कुछ निकल के आ जाएगा। फिर आपका मान लीजिए कि दो हज़ार स्क्वायर फीट एरिया है, पंद्रह सौ स्क्वायर फीट एरिया है, कुछ भी, सिर्फ आपके कितना से आपको इंटू करना है, यानी कि मल्टीप्लाई करना है बाईस पॉइंट पचहत्तर से, यहाँ भी बाईस पॉइंट पचहत्तर से जो आपका निकल के आएगा आप उसका आप, आपका ये कॉस्ट निकल के आ जाएगा। तो इस तरीके से आपका कितना भी एरिया है अंदर का पेंट का बाहर का पेंट का आप निकाल सकते हैं।